नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज का हमारा dictation है Rajasthan patrika संपादकीय अमेरिका की वापसी और भारत की आस, जयपुर, दिनांक 8 फरवरी 2021, गति 90 शब्द प्रति मिनट। तो आइए स्टार्ट करें dictation 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने पहले राजनयिक भाषण में अमेरिका की वापसी, अमेरिका is back का ऐलान किया है। विराम। अंतर्राष्ट्रीय मामलों के जानकार और राजनीतिक विश्लेषक इस वापसी के निहितार्थ समझने की कोशिश कर रहे हैं। शायद इस टिप्पणी के जरिए बाइडन ने दुनिया को यह संदेश देने की कोशिश की कि उनकी विदेश नीतियां उनके पूर्ववर्ती डोनाल्ड ट्रंप के काल के मुकाबले ज़्यादा प्रभावी और स्पष्ट होगी। ट्रंप काल की नीतियों से हटकर उन्होंने भाषण में कुछ घोषणाएं भी की। यह कि जर्मनी से अमेरिकी फौज की वापसी पर रोक लगाई जाएगी और अमेरिका में शरणार्थियों पर प्रतिबंध लचीले होंगे। चीन को कड़ा संदेश देते हुए उन्होंने सभी देशों का आह्वान किया कि दुनिया में बढ़ रही तानाशाही का मुकाबला मिलजुल कर करें। बाइडन ने कहा कि चीन के आर्थिक दुर्व्यवहार और हमलावर रुख को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने अमेरिका के चीर प्रतिद्वंद्वी रूस को भी आंखें दिखाई। इस भाषण से पहले बाइडन प्रशासन ने रूस में प्रतिपक्ष नेता अलेक्सी नवलानी की गिरफ्तारी की निंदा की थी। विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकेन रूस पर और प्रतिबंध लगाने के संकेत दे चुके हैं। चीन और रूस के साथ उत्तर कोरिया तथा वेनेजुएला ट्रंप काल में भी अमेरिका की आंख की किरकिरी बने हुए थे। बाइडन के भाषण से साफ हो गया कि इन देशों पर लागू अमेरिकी प्रतिबंधों में फिलहाल ढील की कोई गुंजाइश नहीं है। पैरा।
चीन को छोड़ बाइडन ने दक्षिण एशिया के बारे में कोई जिक्र नहीं किया। चीन को उनका आंखें दिखाना भारत को कुछ राहत दे सकता है। चीन के हमलावर रुख के खिलाफ भारत अंतर्राष्ट्रीय समर्थन की मुहिम में जुटा है। बाइडन ने एक तरह से साफ कर दिया कि अमेरिका इस मुहिम में भारत के साथ है। हिंद महासागर में चीन की बढ़ती गतिविधियों पर ऐतराज जताते हुए बाइडन प्रशासन पहले ही कह चुका है कि अमेरिका इस क्षेत्र में भारतीय हितों को नज़रअंदाज नहीं करेगा। वैसे यह मानना गलतफहमी होगी कि सिर्फ भारतीय हितों को लेकर बाइडन प्रशासन ने चीन को निशाने पर लिया है। अमेरिका के लिए अपने हित सर्वोपरि रहे हैं। हिंद महासागर में चीन की बढ़ती ताकत ने अमेरिका की चिंता भी बढ़ा रखी है। भारत के बहाने चीन पर निशाना साधना उसकी रणनीति का हिस्सा है। जहां तक भारत अमेरिका के संबंधों की बात है, पिछले कुछ सालों में इनमें काफ़ी परिपक्वता आ चुकी है। इंडो पैसिफिक इलाका भारतीय विदेश नीति के केंद्र में है। इसके बारे में बाइडन प्रशासन की रणनीति साफ नहीं हुई है। भारत के साथ व्यापार नीति पर भी पत्ते नहीं खोले गए हैं। भारत अमेरिका से व्यापारिक रिश्तों में भी मजबूती चाहता है। भारत यह भी चाहता है कि सुरक्षा परिषद में स्थायी सीट के लिए कई साल से चल रही उसकी मुहिम का अमेरिका समर्थन करे। विराम। ट्रंप ने ऐसा नहीं किया, बाइडन करेंगे तो रिश्तों का नया अध्याय रचेंगे। पूर्ण विराम।
आशा करते हैं आप सभी को ये dictation पसंद आई होगी, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।